आज चलिए फिर्टर दिट आज तो फ्रेंट नहों से कलादा आप वेलकुम टू मैं चैनल विक्विकास वंस अगें तो फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए लेक्या है आए आप आज के व्लोग और आज़ के ब्लॉग में हम बात करेंगे मेरे CPU के बारे में जो मैंने रीसर्टी एपिछेज किया है तो ऐसा था कि जो मेरा पुराना CPU था वो कफी पुराना हो चुका था और उसमें एडिटिंग करना बहुत मुश्किल था मेरे लिए और काफी टाइम लेता था एडिटिंग करने में तो मुझे एक नए PC की जुलूत थी तो मैंने काफी रिसर्च किया काफी कुछ में पिछ्रे में मंस में ऑनलाइन देखा ओफलाइन देखा और फिर में ने कुछ असेंबल करने के बारे में सोचा और फिर फाइनली मुझे एक बिट करने में पता चला उसके रिविउस पड़े और जो CPU में जो components है उसकी detail है वो आपको में वीडियो में आगे बता दूँना तो आप देख सकते हो कौन-कौन से components उसमें यूज करें हैं यह CPU है यह mainly focus है editing के लिए इसको editing के लिए ही यूज करूंगा और किसी काम के लिए तना यूज नहीं होगा यह आपको लेके चलता इसको अच्छे से handle किया जाए वो इसका parts है वो को भी damage ना हो जल्दी से एक time-lapse के through इसको unbox करते हैं देखते हैं कि CPU कैसा दिखता है वो यह है Wi-Fi Dongle और यह है जो चेक्लिस्ट उन में करी थी और यह item details जो की parts के list है जो जन से parts इसमें components इसमें यूज कियेंगे हैं CPU में इसका screenshot में आपको भी डाल देता हूँ है देखे साइड द्रास से आप देख सकते हो कफी अच्छे से पैक किया गया इसको इसके अंदर भी अपने फिलिंग दिये रखी है उन्होंने फोम से ताकि कोई भी जॉब का पार्ट है वो ट्रांजिट के दोरान डेमिज ना हो दर अब देख सकते हो ग्रिल है कूलिंग के लिए और यह साइड में अर्जीबी स्ट्रीप है पिछे आर्जीबी फैन है यह ग्राफिक कार्ड है और एक्स फाइव सेवन्टी एड़ीवी और यह देख सकते हो इजन 3600 इस टॉपलर और मदर बोर्ड है MSI VDH Pro Max और राम है 8GB के दो स्टिक्स 3000 MHz और पावर स्प्ली है 550 Watt कॉलर मस्टर और यह देख सकते हो इदर पोर्ट्स माउस के लिए डिस्प्लेइ पोर्ट और बहुत सारे USB पोर्ट्स हैं USB 2 और यहां पे हैं USB 3.0 पोर्ट और HDMI पोर्ट माइक के लिए और यह आप देख सकते हो LAN पोर्ट यह दर है पावर स्विच रिस्टार्ट LED पेटर्न चेंज करने के लिए स्विच और USB 2.0 USB 3.1 3.1 के दो पोर्ट हैं फर्ट पनल में और यदर हैदफोन चेक और माइक यह है HDMI 2 VGA अदटर यह वीडियो जो आप देख रहे हो यह मैंने अपने नए PC पेड़िट किया है उसमें जो रेंडरिंग टाइम बहुत ही ज्यादा कम हो गया तो काफी टाइम मेरा सेफ हुआ है और काफी अच्छा एक्स्परियंस रहा है मेरा स्वर्ण पाव अच्छा लगा और उसके साथ ही वीडिओ घर होज़ा हो अच्छी लगी हुई तो वीडियो अच्छी लगी हैतो आपको पता ही आपको क्या करना है वीडियो को लाइक करना है कमेंट करना है और मेह चैनल को अभी तक सबस्काई belum है तो स्ब्सक्राइब कर लो जल्दी से और नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेंगे रूप ट्रिप पे कुछ नए पुराणे दोस्तों के साथ और तिल दैंक मेरे चैनल में जुड़े रहे हैं जाहें जाहें